कि तो कैसे हो मेरे दोस्तों आज हम बात करेंगे डबडवी के कुछ रासकी जो लोग अफाव उडातें कि भाई डबडवी फेक होता है वह होता है यह होता है तो आज हम बात करेंगे दोस्तों जो रेसलर का ब्लड जो निकलता है रेसलिंग के दौरान क्या हो रियल होता है या फेक होता है दोस्तों क्या हो केचप होता है टोमाइटो केचप तो दोस्तों मुझे तो लगता है टोमाइटो केचप हो सकता है इतना टोमाइटो केचप लोग लाएंगे कहा से हां बताओ यह ब्लड रियल होता है दोस्तों रियल होता है ना कि टोमाइटो केचप यह ना कि कैपसूल ब्लड इस रियल नौट फेक मेरे पास एक्जैम्पल के रूप में यह सबूत द और यह देखे रेंडी ओटन का ब्लड निकल आया देखा दोस्तों हम अब बात करेंगे डब्लब्ली रिंग के बारे में कई तरह के लोग अफ़ोड आते हैं कि वह रिंग गादी की होती है इसमें कुछ लगता नहीं यह वह होता नहीं इस पर बहुत लगता है यह जो रिंग देखते हो आप रेसलिंग के दौरान यह लकडी की होती है उस पर छोटी सी मैट लगी होती है बस यह रिंग में लगता है बहुत लगता है दोस्तों ऐसा मत समझे कि नाटक रहता है बहुत लगता है क्या रेस्लिंग के दौरान जो चोट लगती है क्या वो नकली होती है तो दोस्तों नकली कैसे होंगी अगर स्टोरी लाइन में लिखी हो तो वो नकली रहती है स्टोरी लाइन के लिए कुछ मैच के लिए स्टोरी लाइन लिखी रहती है उसके लिए नखली रहती है लेकिन कुछ चोट ऐसी रहती है जो रियल रहती है हाँ दोस्तो और कुछ रेसलर ऐसे भी है जिने बहुत समय तक रेसलिंग से बाहर रहना पड़ा और दोस्तो अगर रियल इंजूरी होती है तो रेफरी को देखना वो X साइन बनाएंगा अगर बहुत खतरनाक रियल इंजूरी हो जाती है तो रेफरी X का साइन बनाता है क्या मैच फिक्स होती है डवडवी की पहले से डिकलियर हो जाता है कि कौन जीतेंगा कुण नहीं तो दोस्तो मैं आपको पता दू ऐसा बिलकुमी नहीं होता यह किसी को नहीं पता होता हि कि मैच कोन जीतेंगा कोन आरेंगा एक्जामपल के रूप में मैं आपको समझाता हूँ जैसे कि हम ने ब्रॉक और अंडर्टेकर की मैच देखा था अकर मैच फिक्स होता तो अंडर्टेकर ही जीतते और उनकी STRIKE मो کममर रहते हारे की audit तो दोस्तों यहीं कहना था मेरा कि WWE FIX नहीं होता बागर नहीं होता तो दोस्तों मुझे आपके राए बताओ कि आपको क्या लगता है मुझे क्या लगता था मैने तो बता दिया आपको क्या लगता है कि WWE रहे है। या FAK झाल झाल